Hi friends, mkv special tech education my dear friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईटीआई स्टूडेंट को जो मौका मिला हुआ है, डीजीटी ने नोटिस जारी किया हुआ है। क्या नोटिस जारी किया हुआ है, किन किन छात्रों को यह सुनहरा मौका दिया गया है, तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अगर आप आईटीआई के स्टूडेंट हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हमारे चैनल में आईटीआई से रिलेटेड गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट्स दी जाती है। इसके अलावा ट्रेड थ्योरी भी हम अपने चैनल पर पढ़ाते हैं, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हम यहाँ पर आपको एक नोटिस दिखाते हैं जो कि डीजीटी के द्वारा जारी किया गया है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, इसको चलिए डिटेल से देख लेते हैं, डाउनलोड कर लेते हैं इस नोटिस को। तो डियर फ्रेंड्स, हमने जो है आपका नोटिफिकेशन जो है डाउनलोड कर लिया है, डीजीटी के द्वारा जारी नोटिस हमने डाउनलोड कर लिया है। इसमें डायरेक्टर जो है डायरेक्टरेट जनरल ऑफ ट्रेनिंग के द्वारा यहाँ पर नोटिस जारी किया हुआ है। क्या लिखा गया है इस पे कि only in case if hall ticket not generated, यानी आपका अगर हॉल टिकट जनरेट नहीं हो रहा है, उसमें कोई करेक्शन करवाना है तो वो N C B T M I S portal पर अपडेट कर सकते हैं। किन किन चीज़ों को अपडेट कर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं, जबकि यहाँ पर टाइम पीरियड भी दिया गया है 24 मई 2021 से 31 मई 2021 तक ही आप इसको अपडेट कर सकते हैं। अगर आपका हॉल टिकट जारी नहीं हो रहा है और आप में नाम, photo, father name, mother name में करेक्शन करना है तो आप करेक्शन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर फ़ोटो अपलोड करेक्शन भी कर सकते हैं। ट्रेनिंग वेरिफिकेशन की एडिटिंग भी चालू कर दी गई है, तो ट्रेनिंग वेरिफिकेशन भी आप यहाँ से कर सकते हैं। वेरिफिकेशन आपको एम आई एस पोर्टल पर जाना है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है, हमने इसके लिए एक वीडियो बना के अपलोड कर दिया है, उस वीडियो को नहीं देखा है तो आई बटन पर मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जाकर उस वीडियो को आप देख लीजिए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो हमने आपके साथ शेयर किया है। यहाँ पर एक बार और जो है एक चीज़ है कि no further request beyond the schedule will be considered, मतलब जो फ्रेश कैंडिडेट्स हैं यहाँ पर लिखा गया है साफ कि no fresh data uploading allowed, जो फ्रेश कैंडिडेट हैं उनके लिए ये नहीं है, जिन्होंने एडमिशन ले चुका है उन लोगों के लिए है 2019-20 में। तो my dear friends, अगर ये जानकारी आपके लिए हेल्पफुल रही है तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप अभी भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.